वल्कम तो इस्टडी चैनल में नाम है मुहम्मत कैसर बात करेंगे यूपी सिक्षा सेवा चैन आयोग के संबन में दोस्तों बड़ी अपडेट की बिल्कुल दोस्तों ओफिशा जनकारी मिल चुकी है जो संसोधि ड्राफ्ट था वो मुखमंतरी के पास पहुँच चुका है और जैसे ही सासन की तरब से से मंजूरी मिलती है उसके बाद फिर नया आयोग गठित हो जाएगा मैंने आपको कुछ दिन पहले बताया था भी दोते दिन पहले कि संसोधि ड्राफ्ट सीम आफिस पहुँच गया है और आज वो खबर यहां से पक्की हो जाती है देख लिजिए प्रियागराज में सिक्चा सेवा आयोग के मुख्यालयक प्रस्ताव है ये भी जानकारी मिल गई है जो पहली निमावली आया थी 2019 में उसमें प्रस्ताव मुख्यालयका प्रियागराज में ही था लेकिन बाद में कुछ खवर निकल कर आएं कि इसे लखनो स्रिफ्ट किया जा रहा है तो उसका काफी विरोज भी हुआ था अब फाइनली जो संसोधी ड्राफ्ट है उसमें भी मुख्यालय का प्रस्ताव प्रियागराज में भी है तो छातरों को इसको लेकर काफी संतोस है देख सकते हैं अपडेट ये निकल कर आई है कि प्रात्मिक से लेकर उच एवं तकनीकी सिक्षर संस्थानों में सिक्षक भरतियों के लिए मुख्यमंत्री योगी आधित नाद के निर्देश पर राज सिक्षर सेवा चैन आयोग गठित करने की प्रिक्रिया कुछ आगे बढ़ी है और आगे बताया गया है कि इस नए चैन आयोग के गठन की कवाया 2019 में ही सुरू हुई थी तब अधिनियम भी बन गया था लेकिन वो अस्तित्व में नहीं आ सका अब साशन ने मुखमंतरी के निर्देश पर वह 2019 में बने अधिनियम में संसोधन यवं नए प्रावधानों सहित उत्तर प्रिदेश सिक्षा सेवा चैन आयोग विध्यक का नया ड्राफ्ट तयार कराया है कमिटी ने नए ड्राफ्ट में इस आयोग का मुख्याले प्रावधानों बनाने का प्रस्ताव किया है जिस पर साशन की ओर से अंतियम निड़य लिया जाना है यह नया आयोग अब आइड़ेड मात्मी विध्याले में सिक्षक भरती कराने वाले उत्तरप्रदेस मात्मी सिक्षक सिवा चैन बोर्ड और आइड़ेड महाविध्याले में असिस्टन प्रोफेसर वाले संस्ता उत्तरप्रदेस उच्छतर सिवा आयोग प्रयागराज की जगह लेगा तो प्राद्मी सिक्षक भरती जो अभी तक PNP करा रहा था माद्मी की भरती TGT PGT उत्तरप्रदेस माद्मी सिक्षक सिवा चैन बोर्ड से होती थी वहीं पर असिस्टन प्रोफेसर की भरती उच्छतर सिक्षक सिवा आयोग से हो रही थी ये सभी भरती हम नए आयोग से होंगी 2019 में इस आयोग के गठन के जब प्रयास हुए थे तो उस समय जो अधिनियम बना था उसमें नए आयोग का मुख्यालाय प्रयागराज में बनाया जाना बिल्कुल फाइनल था लेकिन अब जनवरी 2023 में जब मुख्य मंत्री ने नए चैन आयोग के गठन के निर्दिश दिये तब यह सपस नहीं हुआ किसका मुख्यालाय कहा होगा असमंजस के सिती बन गई थी 2023 को एक आदेश में तत्काली कपर मुख्य सची उच्च शिक्षा डॉक्टर सुधीर अम बोब्डे ने लिखा कि उच्च सिक्षा, मादमिक सिक्षा, बेसिक सिक्षा, प्रावेदिक सिक्षा, वेवसाइक सिक्षा, एवं अल्प संक्यक कल्यान, एवं वक्त विभाग के सिक्षा को प्राचारियों, प्रदानचारियों के चैन किले चैन आयोग अधिनियम 2019 में संसोधन का निड़ लिया गया था 12 सदसी एक कमिटी बनी थी उसने संसोधि ड्राफ्ट अब तयार कर लिया है और इसे भेज भी दिया गया है CM के पास तो दोस्तों अधिनियम बिल्कुल तयार है और इसे जैसे मुखमंद्र के अफसामति मिलती है और ये कैबिनेट से पास होता है तो ये अधिनियम कानून बन जाएगा सासन को अफसा लेना है कि सदियम को उन्हें पास करना है या फिर से कुछ संतोधन के लिए वापस भेज देना है जो भी अप्लेट होगी सुचना आपको दिया जाएगा उम्मीद है इस बार नया अधिनियम पास होगा और नए आयो का गठन जल्द होगा चु कोई भी एफिडेविट नहीं सौपा गया कोट ने 30 माई को सीधे सीधे कोट में उपस्तित करने के लिए कह दिया है जवाब देना होगा उच्चेतर को की आखिर वो परिक्षाएं क्यों नहीं करा रही है चुकि इसे पहले सुनवायों में ये का गया था कि नए आयोग का हो रहा है प्रस्ताओ तैयार है तो कोट ने कहा कि एक प्रस्ताओ के आढ़ार पर आप सभी भरतियों को नहीं रोक सकते जब तक कि ये कानून का रूप नहीं ले लेता है सिर्फ एक प्रस्ताव है नए आयोग का और पुराने जो आयोग हैं चाहे हो मादमिक हो टीजेटी पीजेटी को जो परिछा कराता है या फिर उच्चतर हो अस्टिन प्रोफेसर वाली संस्था ये तो आज भी अस्तित में हैं ही ये कानून आज भी लागू है तो पुरानी प पुरी कोशिश है जो भी लंबित परिक्षाइं है वो नए आयोग से ही हो तो यह रही आज की वीडियो में कुछ मात्पूर अपडेट वीडियो को लाइक जरूर करा है चैनल को सब्सक्राइब करके बढ़े कन दवा लिजे ताकि आपको इसी प्रकार की सभी लेटेस्ट और ऑथन्टिक इंफोर्मेशन मिलती रहे थैंक्स वर वाचिंग